बार।
यही अहंकार है आपका,
अब बोलने दीजिए,
अरे मेरा
यही अहंकार आपका
अब बोलने दीजिए।
वाक्य पूरा
नहीं डूबेगा,
रशीदी साहब,
होने दीजिए, सब समझ में आ जाएगा किसकी
यही अहंकार आपका नहीं डूबेगा
आप आपने टर्न आपने बोला,
भावना है और कौन
सर।
प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट को मानिए
भावना को भड़का रहा है।
इस अहंकार को
रशीदी साहब।
मेरा फैक्ट तो पूरा होने
छोड़ दीजिए,
रशीदी साहब, अब प्लीज़ मेरी गुजारिश को
दीजिए।
छोड़ दीजिए
मानिए।
अब मैं जवाब देता हूँ,
अहंकार को।
रशीदी साहब, गुजारिश को मानिए।
सुनिए।
सुधांशु त्रिवेदी जवाब।
अभी अहंकार सामने आ जाएगा।
Then Ajay Alok
अब सुनिए, आज देश में साक्षरता दर कितनी है?
and Shoaib Jamai.
तिहत्तर दशमलव कुछ प्रतिशत। मुसलमानों में साक्षरता दर कितनी है? चौवन प्रतिशत। और ग्रेजुएट कितने हैं? पांच परसेंट जो पढ़े लिखे उनमें ग्रेजुएट हैं।
नौकरियां कितनों को दे दी आपने?
मुसलमानों में संख्या और कम है, यानी दो ढाई परसेंट होंगे।
नौकरियां कितनों को दे दी?
ये
कितने ग्रेजुएट खाली फिर
महिलाओं में और भी
नौकरी की लड़ाई है क्या?
रहे हैं?
कम है। तो ये एक
कितने ग्रेजुएट खाली फिर रहे हैं?
ये नौकरी की लड़ाई है रशीदी साहब?
विधेयक, क्या तरीका है बहस करने का?
कितने ग्रेजुएट खाली फिर रहे हैं?
ये एक विधेयक
वो भी आंकड़ा बता दीजिए।
रशीदी साहब, आप बीच में बोलते हैं।
है, ये कोई मंदिर मस्जिद का
कितने पढ़े लिखे
Audio down करो।
मुद्दा नहीं है
Put
लोग खाली फिर रहे हैं, वो
कि
this audio on off.
आंकड़ा भी बता दीजिए आप।
भावना में लोग खड़े हो गए।
Sudhanshu Trivedi on single frame.
वो आंकड़ा नहीं बताएंगे आप,
विधेयक के लिए पढ़ना जरूरी
Put his audio on off. I
क्योंकि आपकी सरकार
है। पचास साठ पेज का Hindi और अंग्रेजी का act पढ़ने की क्षमता ही दो ढाई
can't help it. नहीं, this is not done. Okay, put it, put audio on off. Let Sudhanshu reply.
इसलिए आप नौकरी वोकरी
परसेंट से अधिक लोगों में नहीं है जो वहां पे प्रदर्शन कर रहे हैं।
यही ये देखिए, अभी आप आपने सवाल पूछा
मेरा दावा है कि
क्योंकि
मौलाना साहब,
पचास साठ पेज का वर्ड बाय वर्ड पढ़ के अगर कोई अर्थ बता दे, उसमें से पंचानबे परसेंट लोग नहीं पढ़ सकते, इसलिए उन्हें भड़काया गया है।
आपने दो करोड़ का वादा किया था,
यह मेरे, मेरा आरोप है, विशुद्ध रूप से भड़काया गया है। वरना पचास साठ पेज का कोई डॉक्यूमेंट हिंदी और अंग्रेजी का, वो पढ़ने की क्षमता पंचानबे परसेंट लोगों में नहीं है जो वहां पे हैं। इसलिए उन भोले भाले लोगों को लाकर भड़काकर जो
इसलिए अनपढ़ लोगों को ठगोगे आप,
शांत बैठिए।
लिखा नहीं है उसके ऊपर बवाल करवाया जा रहा है।
अब आप ये ये तरीका नहीं हो सकता रशीदी साहब, ये तरीका नहीं हो
लोगों को ठगोगे आप,
मैंने बिल्कुल फैक्ट रखा है
सकता बीच बीच में बोलने का।
उनको ठगोगे आप,
देखिए जी
स्टैटिस्टिक्स के साथ।
जो पढ़ना नहीं जानते उनको आप ठगोगे।
जी, एक सेकेंड, अब मेरे को आलोक आलोक के पास जाना है और शोएब जमाई की बात जाना है।
ये ये जागरूक हो गए ये लोग, ये अनपढ़ लोग भी जागरूक हो गए हैं।
ठीक है, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड।
आपने अपमान किया है उन लोगों का जिनको अनपढ़ कहा है, आपने अपमान किया है उन लोगों का जिनको अनपढ़ कहा है आपने।
कौन अनपढ़ किन, एक सेकेंड, एक सेकेंड, ठीक है, आप जवाब सुन लेते हैं। आपने बोला अपमान किया।
ये अहंकार है
अरे जो लिखा ही
शोएब जमाई,
आपका जो बोल रहा है।
नहीं है उसको पढ़कर ये लोग खड़े हो गए।
एक सेकेंड,
आप अपमान कर रहे हैं, कभी पांच सौ रुपए,
शोएब जमाई के बाद जाने देंगे नहीं जाने देंगे?
एनआरसी का ड्राफ्ट आया नहीं,
कभी पांच सौ रुपए कहकर
Okay, audio down,
NRC को लेकर आंदोलन चल रहा है।
अपमान करते हो, कभी अनपढ़ कहकर अपमान करते हो, ये बार बार अपमान कर रहे हैं जनता का।
audio down, audio down. This is not the way to debate on my show. This is not the way. Sir, मैं सबको पूरा भरपूर मौका दे रहा हूं। At least respect when the anchor is saying. मैं पूरा मौका दिया आप सबको। शोएब जमाई इंतजार कर रहे हैं, अजय आलोक इंतजार कर रहे हैं, बीस मिनट शो को हो गए। I think हम सबको अपनी इतनी सहनशीलता होनी चाहिए कि हम विरोधी की भी सुने। Sudhanshu Trivedi member of parliament अगर तीस चालीस सेकंड आपकी बात ही का जवाब दे रहे हैं, उनको चालीस सेकंड तो सुनेंगे।
गलत बोल रहे हैं ना, गलत।
अरे सर, आप तय कर लेंगे सब कुछ गलत बोल रहे हैं।
मुझे भी टोकिए, आप गलत बोलूंगा मुझे भी टोकिए फिर।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, आपको टोका, आपने भी पूरी बात को रखा, आप ही तय करेंगे सब सही गलत है।
अरे आप तो निशांत निशांत जी बोले, आपने एक सेकंड बोलने नहीं दिया, मैं बोल रहा हूं तो
गलत लगे अपने टर्म में बोलिए, हमको भी गलत लगता है, हम
नहीं, निशांत
बीच में टोक रहे हैं।
अपने बारी का प्रतीक्षा करते हैं।
जी से पूछ लीजिए, या या निशांत जी नहीं नहीं, या यहां पर निशांत जी को जितना बोलना था उन्होंने बोल लिया।
पूछ रहा हूं ना मेरे, मैं आप इनके पास ही बैठा हूं भाई।
आप निशांत जी की आड़ में अपने अपना चप्पू मत चलाइए। मैं आगे बढ़ता हूं, मैं मैं सीधा रुख करता हूं अब अजय आलोक का और शोएब जमाई का।
हम्म, बहुत बढ़िया।
पॉइंटेड क्वेश्चन अजय आलोक, आखिरकार अगर सच आ, Congress के ये तीन बड़े नेता बोल रहे हैं, एक पूर्व मुख्यमंत्री बोल रहा है, दो टाइम सीएम, अगर ये सच बोल रहे हैं तो झूठ कौन बोल रहा है, और अगर ये झूठ बोल रहे हैं तो सच कौन बोल रहा है?
देखिए अमीश, ये बात बड़ी साफ हो चुकी है कि ये लोग शुरू से जानते थे कि हम जो बोल रहे हैं वो गलत बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, लेकिन हमें बोलना है क्योंकि हमें अपनी राजनीति करनी है, हमें अराजकता फैलाना है, हमें लोगों को गुमराह करना है, हमें कंफ्यूजन करना है, लोगों को गुमराह करके सड़क पे निकालना है, एक धर्म विशेष की भावनाओं को भड़काना है और इससे अपना उल्लू सीधा करना है, प्रधानमंत्री को कटघरे में खड़ा करना है। ये तो साफ साफ ओपन एंड शट केस है। यहाँ जितने बैठे हुए मेरे लॉरिएट, हमारे नोबल लोग जो इस कानून का विरोध कर रहे हैं, वो खुद जानते हैं कि इससे भारत के किसी नागरिकता, नागरिक की नागरिकता नहीं जाएगी। इससे उन लोगों को नागरिकता मिलेगी जो दूसरे देश में माइनॉरिटी में है। CAA को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं ये, लेकिन तब भी CAA का विरोध कर रहे हैं।
ये वीडियो में क्या स्टैंड है वो बता दीजिए आप पहले।
एनआरसी अस्तित्व में नहीं आया है, एनआरसी के नाम की कोई चर्चा नहीं है, एनआरसी का प्लेकार्ड लगा के प्रदर्शन हो रहे हैं, तो ये क्या है? ये तो साफ साफ भ्रम फैलाना, कंफ्यूजन फैलाना, देश को अराजक बनाना, आगजनी करना, बसों में आग लगा देना, तोड़फोड़ करना, पुलिस को मारना, और उसके बाद कहेंगे कि ये हमारा समर्थन, ये हमारा अधिकार है, हम संविधान की रक्षा के लिए निकले हैं। और उस पर से ऊपर से एक, एक दो महानुभाव इसमें से ऐसे ऐसे भी हैं जो ये भी कहते हैं कि कल को सुप्रीम कोर्ट इसको अपहेल्ड करेगा तब भी हम नहीं मानेंगे, हम तब भी प्रोटेस्ट करेंगे।
जी।
उसके बाद भी कहते हैं कि नहीं, हम प्रस्ताव पारित करके भेजेंगे।
ठीक है।
तो ये तो सब भ्रम फैलाना है और देश की जनता को मूर्ख समझते हैं।
शोएब जमाई जी।
ये तो एक्सपोज हो गए खुद ब खुद।